The problem is very very clear कि कोई मुसल्मान, मर्ड और मेल, we should not study as a married three female एक बीबी, एक हाज्मन, दो बच्चा, खुशी से रपो तो यह हमारा stand है, तो इसमें हम बहुत complex नहीं होना साथा हूँ हमारा बहुत ही clear stand है, आप अगर पिता है, तो बेटा को जो प्रोपर्टी का राइट दे रहा है इक्वेल सेर आप बेटी को कि देजिए, उसमें कोई हमारा confusion नहीं है तो असाम गवर्मेन का माइन हर इशू में very clear and served है कि आप तलाक मत दीजिए, आप legally divorce दीजिए अगर मिया और बीबी एक साथ रहने का समय तक, जो भी आप प्रोपर्टी एक्योर किया था उसका 50% अधिकार वाइफ को दीजिए, नमबर वान नमबर टू, आप तिन तिन साधी मत किजिए, एक साधी किजिए नमबर ठ्री, अगर आप पिता है, तो मुसल्मान महिलाओ को, मुसल्मान बेतीओ को, बेटा का समान आपका प्रोपर्टी में अधिकार डिजिए ये तीन मुड़ा में, हम लोग बहुत ही क्लियर है, हम लोग का सलीशन वही क्लियर एंड सार्व है और उसमें हमारा जो आसाम प्रोपर्टी का जो मुसल्मान लोग है, मेरा बात को और लोग सपोर्ट भी करता है हमारा इहां में कोई बहुत ज़्यादा conflict नहीं है अगर कोई आके conflict खड़ा कराना साथ अलग बाद है but inherently मुसको कोई Muslim question दे करता है कि आप क्यों हमको टीन बेबी भी साधी करने में माना किया है सब तो उल्टा बोला है कि दादा आप अच्छा बोला है लोगों को एतीन तीन साधी नहीं करना साहिए तो actually our views and Muslim common people views are same इसमें कोई इसमें कोई ये confusion का कोई स्थानी नहीं